अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और ये जो वीडियो है आप लोग के ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का आखिरी वीडियो है, यानी कि अंतिम वीडियो, क्योंकि आज के इस वीडियो में आप लोग का ट्वेल्थ क्लास का जो उर्दू का कहकशां बुक है, मतलब आप लोग के ट्वेल्थ क्लास में एक ही बुक पढ़ना है उर्दू का, वो है कहकशां बुक, तो वो जो है आज के इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगा, यानी कि दी एंड हो जाएगा ट्वेल्थ क्लास की उर्दू का। दो ही चैप्टर बचा हुआ था मात्र, एक था चैप्टर नंबर 39 और एक था 4040, ठीक। तो इन दोनों चैप्टर को जैसे ही आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे, वैसे ही आप लोग का ट्वेल्थ क्लास का उर्दू खत्म, दी एंड हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा आप लोग का।
क्या आपको पता है कि इस चैनल पर लगभग सारे सब्जेक्ट की तैयारी कराई जा रही है? तो क्यों ना इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि वीडियो अपलोड होने के बाद सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
तो चलिए फटाफट हम लोग इन दोनों चैप्टर को पढ़ लेते हैं। देखिए ये जो दोनों चैप्टर है ना, ये एक गीत है, याद रखिएगा। और इन दोनों गीत के जो राइटर है, मुसन्निफ़, वो है sahir ludhyanvi, यानी कि इन दोनों गीत को एक ही इंसान ने लिखा है, sahir ludhyanvi, याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन पूछेगा साहित Sathi Hath Badhana गीत के मुसन्निफ़ कौन है, तो sahir ludhyanvi. और अगर ये क्वेश्चन पूछता है कि tuhindubaneganamusalmanbanega गीत के मुसन्निफ़ कौन है, तो भी sahir ludhyanvi होगा, ठीक है। तो दो गीत आप लोग को पढ़ना है, एक है Sathi Hath Badhana और एक है tuhindubaneganamusalmanbanega, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को इन दोनों चैप्टर को एक एक करके कंप्लीट करा देती हूँ, फिर मैं आप लोगों को मुसन्निफ़ यानी कि sahir ludhyanvi के बारे में ये जो लंबा चौड़ा लिखी हूँ इसको मैं आप लोगों को समझा दूँगी, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग समझते हैं चैप्टर नंबर 39 Sathi Hath Badhana. ये जो गीत है ये नया दौर फिल्म का गीत है, याद रखिएगा। नया दौर नाम का फिल्म आया था, उसी का ये गीत है, गाना है Sathi Hath Badhana. और ये sahir ludhyanvi तब लिखे थे जब भारत को आज़ादी मिलने के बाद भारत का निर्माण हो रहा था तब। और यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछता है कि Sathi Hath Badhana ये गीत किसके लिए लिखा गया था, तो यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ कि sahir ludhyanvi जो है ना, Sathi Hath Badhana ये गीत मजदूरों के लिए लिखे थे। जब भारत को आज़ादी मिली थी और आज़ादी मिलने के बाद भारत का निर्माण चल रहा था, तो ये मजदूरों के लिए गीत लिखे थे ताकि मजदूर मिलकर काम करे, साथ मिलकर काम करे और भारत के निर्माण में अपना एक अहम योगदान दे, मतलब भारत के निर्माण में सहयोग करे, मदद करे, एक साथ मिलकर काम करे, ठीक। और उसी वक्त ये Sathi Hath Badhana sahir ludhyanvi जो है ना ये गीत लिखे थे। तो चलिए मैं आप लोगों को इस गीत को पढ़कर उसका तशरीह कर देती हूँ, it means उसका मतलब अर्थ बता देती हूँ, ठीक है। गीत के शुरुआत में लिखे हैं sahir ludhyanvi कि Sathi Hath Badhana एक अकेला थक जाएगा, मिलकर बोझ उठाना, साथी हाथ बढ़ाना। इसका मतलब तो आप लोग समझ ही गए होंगे। और यहाँ पर देखिए एक और क्वेश्चन पूछता है कि इस गीत में कितना बार साथी हाथ बढ़ाना आया है, मतलब साथी हाथ बढ़ाना ये कितना बार इस गीत में लिखा गया है, तो याद रखिएगा इस गीत में 6 बार साथी हाथ बढ़ाना लिखा गया है, 3 3 6, हाँ 6 बार लिखा गया है, ठीक है।
तो देखिए इसका मतलब ये हुआ, बोला जा रहा है कि Sathi Hath Badhana मजदूरों को बोला जा रहा है कि एक अकेला मजदूर जो है ना वो काम करते करते थक जाएगा, बोझ उठाते उठाते थक जाएगा, और इसीलिए मिलकर बोझ उठाना, Sathi Hath Badhana. और बोला भी जाता है कि एकता में बहुत ज़्यादा ताकत होती है, अगर मिलजुल कर काम किया जाए ना तो असंभव काम भी संभव हो जाता है। तो वही बोला जा रहा है कि Sathi Hath Badhana, एक अकेला काम करते बोझ उठाते उठाते थक जाएगा, इसलिए मिलकर बोझ उठाओ। हम मेहनत वालों ने जब भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने सिर झुकाया, फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें, हम चाहे तो पैदा कर दे चट्टानों में राहें, Sathi Hath Badhana. देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि हम मेहनत वालों ने जब भी, भी मिलकर कदम बढ़ाया, सागर ने रास्ता छोड़ा, पर्वत ने सिर झुकाया। यहाँ पर बोल रहे हैं कि हम मजदूर हैं, हम मेहनत करने वाले हैं, और हम लोग जब भी, भी मिलकर कदम बढ़ाए, मिलकर काम किए ना, तो सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया। हम लोग सागर पर भी रास्ता बनाए हैं, नदी सागर में मिलकर मजदूर ही ना काम किए हैं, वो पुल वगैरह बनाए हैं, रास्ता बनाए हैं। तो जब भी, भी हम मेहनत करने वाले, हम मजदूर हैं, और जब भी, भी हम लोग मिलकर कदम उठाया ना, मिलकर काम किया, तो सागर ने भी रास्ता छोड़ दिया और पर्वत ने भी सिर झुका झुका दिया। यानी कि हम लोग पर्वत, पहाड़ पर्वत में भी रास्ते बना चुके हैं। फौलादी है सीने अपने, फौलादी है बाहें, हमारे सीने और बाहें फौलादी हैं, हम चाहे तो पैदा कर दे चट्टानों में राहें। अगर हम चाह दे तो मिलजुल कर मिलजुल कर काम करें तो चट्टानों में, पहाड़ पर्वत में भी राहें पैदा कर दे, यानी कि रास्ता बना दे। मेहनत अपनी लेख की रेखा, मेहनत से क्या डरना, कल गैरों के खातिर की आज अपनी खातिर करना। यहाँ पर बोला जा रहा है कि मेहनत अपनी लेख की रेखा है, हमारे ज़िंदगी में मेहनत करना ही लिखा है, हमारा काम क्या है, मेहनत करना, मजदूरी करना, ठीक है। तो मेहनत से हम लोग को क्यों डरना, कल गैरों के खातिर किए थे, कल अंग्रेज़ों के खातिर हम लोग मेहनत किए थे, मजदूरी किए थे, तो आज हम अपने खातिर करेंगे, अपने देश के खातिर करेंगे, ठीक है। तो ये क्या बोला जाए, मतलब देखिए इससे क्या मालूम चल रहा है कि sahir ludhyanvi जो है ना वो मज़दूरों को अपने देश के प्रति प्रेम जगा रहे हैं, उत्साह पैदा कर रहे हैं, ताकि वो मतलब देश के निर्माण में क्या करे, मदद करे, ठीक। तो वही बोल रहे हैं कि मेहनत तो हम लोग की ज़िंदगी में लिखा है, हम हम लोग का काम ही है मेहनत करना। कल हम लोग गैर गैरों के लिए, गैरों के खातिर, अंग्रेज़ों के लिए मेहनत किए थे, आज हम लोग अपने देश के लिए मेहनत करेंगे। अपना दुख भी एक है साथी, अपना सुख भी एक, अपनी मंजिल सच की मंजिल, अपना रास्ता नेक, Sathi Hath Badhana. देखिए बोला जा रहा है मजदूरों को कि अपना दुख भी एक है, अपना सुख भी एक है, अपनी मंजिल भी एक है। हमारी मंजिल जो है वो सच की मंजिल है और हमारा रास्ता भी क्या है, नेक है, और इसीलिए हम लोग मिलकर साथ चलते हैं, मिलकर मिलकर काम करते हैं और Sathi Hath Badhana, ठीक है। एक से एक मिले तो कतरा बन जाता है दरिया, एक से एक मिले तो ज़र्रा बन जाता है सहरा, एक से एक मिले तो राई बन सकती है पर्वत, एक से एक मिले तो इंसान बस में कर ले किस्मत, Sathi Hath Badhana. देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि एक से एक मिले तो कतरा, अगर एक एक कतरा, एक एक बूंद मिल जाती है तो दरिया बन जाता है, नदी बन जाती है, और एक से एक अगर कण मिल जाए, ज़र्रा मिल जाए तो रेगिस्तान बन जाता है, और एक एक अगर राई मिल जाती है तो वो पर्वत बन जाती है। तो सोचिए अगर एक एक इंसान मिल जाए तो अपने किस्मत को भी बस में कर सकता है। कितना बड़ा बात लिखा गया है, बहुत बड़ा बात। अगर एक एक कतरा मिल जाए तो वो दरिया बन जाता है, अगर एक एक कण मिल जाए तो रेगिस्तान बन जाता है, अगर एक एक राई मिल जाए तो वो पर्वत बन जाती है, और एक एक अगर इंसान मिल जाता है ना तो किस्मत को भी अपने बस में कर लेता है। वो जो भी अचीव करना चाहता है, उसका जो भी लक्ष्य है, जो भी उसका गोल है, वो पा सकता है अगर एक एक इंसान मिल जाए तो। एकता में इतनी ताकत होती है। माटी से हम लाल निकाले, मोती लाए जल से, जो कुछ इस दुनिया में बना है बना हमारे बल से। यहाँ पर बोल रहे हैं कि माटी से हम लाल निकाले, मोती लाए। देखिए यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो कुछ इस दुनिया में बना है ना वो हमारे ही बल से बना है। हम लोग मजदूरी किए, हमारे बल से इस दुनिया में जो कुछ भी बना है वो हमारे वजह से बना है। और इसीलिए जिस तरह जल से मोती निकाला जाता है उसी तरह हम लोग इस ज़मीन से क्या करेंगे, लाल यानी कि हीरा निकालेंगे। हीरा का मतलब फसल समझिए, ठीक है। तो ये जो फसल है हमारे लिए हीरा से कोई कम थोड़ो ना है, क्योंकि जो हम इस ज़मीन से फसल उगाते हैं ये फसल से हज़ारों लाखों लोगों की पेट भरते हैं, तो ये हीरा से कम थोड़ो ना है, हीरे जेवरात से कम थोड़ो ना है। और इसीलिए जिस तरह मोती जल से मोती निकाला जाता है उसी तरह हम लोग इस ज़मीन से फसल उगाएंगे जो कि हमारे लिए हीरे के समान है। कब तक मेहनत के पैरों में दौलत की जंजीरें, हाथ बढ़ाकर छीन लो अपने ख्वाबों की ताबीरें, Sathi Hath Badhana. बोला जा रहा है कि मजदूर बेरोजगार हो रहे हैं, ठीक है, उनके पैरों में कब तक जंजीर बंधी रहेंगी, कब तक वो बैठे रहेंगे। मेहनत करने वाले हैं हम, और हमको अगर कुछ पाना है तो हाथ बढ़ाकर इस दुनिया से छीन ही लेना पड़ेगा। तो इसीलिए हाथ बढ़ाकर अपने ख्वाबों की ताबीरें छीन लो और Sathi Hath Badhana, चलो मिलकर काम करते हैं और भारत के निर्माण में सहायता करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का चैप्टर नंबर 39 कंप्लीट। ये पूरा गीत का मैं तशरीह कर दी। बहुत ही मज़दूरों के अंदर उत्साह पैदा कर देने वाला ये गीत था, आप बोल सकते हैं प्रोत्साहित करने वाला ये गीत था मज़दूरों के लिए, ठीक। अब चलिए हम लोग समझते हैं चैप्टर नंबर 4040, tuhindubaneganamusalmanbanega, ये गीत है। और जैसा कि आप लोग टाइटल से समझ सकते हैं कि इसमें क्या बताया हो गया होगा। इसमें यही बताया गया है कि इंसान को धर्म के रास्ते पर, मज़हब के रास्ते पर ना जाकर इंसानियत के रास्ते पर चलना चाहिए, सच्चाई के रास्ते पर, नेक रास्ते पर चलना चाहिए, ना कि धर्म को लेकर मतलब लड़ा जाना चाहिए, झगड़ा वगैरह, झगड़ा फसाद नहीं करना चाहिए। वही इस चैप्टर में बताया गया है। और इस चैप्टर में एक बच्चे को क्या बोला, एक बच्चे की, बच्चे के बारे में बात की जा रही है। मतलब बच्चे को बताया जा रहा है कि tuhindubaneganamusalmanbanega, मतलब ना तू हिंदू बनेगा ना तू मुसलमान बनेगा, ठीक। देखिए मैं आप लोगों को पढ़ कर बताती हूँ। और ये जो गीत है याद रखिएगा, धूल के फूल नाम का फिल्म है, उसी का गीत है। धूल का फूल एक गी-, फिल्म आया था, उसी फिल्म का ये गीत है, tuhindubanega मुसल-, tuhindubaneganamusalmanbanega। बहुत ही अच्छा ये गीत है।
देखिए मैं आप लोग को पढ़कर बताती हूँ। Tuhindu baneganamusalman banega, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। देखिए इससे आप लोग को साफ साफ समझ में आ गया होगा कि इसमें क्या बताया जा रहा है। बच्चे को बताया जा रहा है कि Tuhindu baneganamusalman banega, यानी कि ना तू हिंदू बनेगा और ना ही तू मुसलमान बनेगा, इंसान की औलाद है तुम, इंसान बनेगा। अच्छा है अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है, तुझको किसी मज़हब से कोई काम नहीं है। अच्छा है कि अभी तक तेरा कुछ नाम नहीं है, बच्चा का अभी तक कोई नाम नहीं है, तो ये अच्छा है, तुझको किसी मज़हब से कोई काम नहीं है, तुझको किसी धर्म से किसी मज़हब से कोई काम नहीं है। जिस इल्म ने इंसानों को तकसीम किया है उस इल्म का तुझ पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। जिस इल्म ने, जिस शिक्षा ने इंसानों को तकसीम कर दिया है, बांट दिया है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई धर्मों में बांट दिया है, उस इल्म का तुझ पर कोई इल्ज़ाम नहीं है। वो इल्म तुम्हारे पास नहीं है, वो शिक्षा तुम्हारे पास नहीं है, इसलिए उस शिक्षा का इल्ज़ाम तुम पर नहीं है। तू बदले हुए वक्त की पहचान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू ही इस बदले हुए वक्त की पहचान बनेगा, तू ही इस वक्त को बदलेगा और इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। मालिक ने हर इंसान को इंसान बनाया, हमने उसे हिंदू या मुसलमान बनाया। यहाँ पर बोला जा रहा है कि मालिक ने, इस दुनिया का जो मालिक है, इस दुनिया को बनाने वाला है, वो इंसान को इंसान बनाया, लेकिन हमने, हम इंसानों ने ही हिंदू व मुसलमान बना दिया इंसान को, यानी कि हम इंसानों ने ही इंसानों को धर्मों में बांट दिया। कुदरत ने जो बख्शी थी हमें एक ही धरती, हमने कहीं भारत कहीं ईरान बनाया। कुदरत ने, प्रकृति ने जो हमें एक ही धरती बख्शी थी, एक ही धरती अता फरमाई थी, उस धरती को हमने कहीं भारत तो कहीं ईरान बना दिया। जो तोड़ दे हर बंद वह तूफान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। जो तोड़ दे हर बंद को वह तूफान बनेगा, तो इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। नफ़रत जो सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है। जो धर्म, जो मज़हब तुझे नफ़रत सिखाए वो धर्म तेरा नहीं है, वो मज़हब तेरा नहीं है। इंसान को जो रौंदे वो कदम तेरा नहीं है, जो कदम इंसान को रौंद दे वो कदम तेरा नहीं है। कुरान ना हो जिसमें वो मंदिर नहीं तेरा, गीता ना हो जिसमें वो हरम तेरा नहीं है। जिस मंदिर में कुरान ना हो वो मंदिर नहीं तेरा, और गीता ना हो जिसमें वो हरम व काबा नहीं तेरा। तू अमन का और सुलह का ऐलान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। तू अमन का और सुलह का, तू शांति और सुख का ऐलान बनेगा, तू इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। यह दिन के ताजिर यह वतन बेचने वाले, इंसानों की लाशों के कफन बेचने वाले, यह महलों में बैठे हुए कातिल ये लुटेरे, कांटों के औज़रू है औज़रू है चमन बेचने वाले, तो इनके लिए मौत का ऐलान बनेगा, इंसान की औलाद है इंसान बनेगा। बोल रहे हैं कि ये दिन के ताजिर, ये धर्म मज़हब के तजारत करने वाले, ये वतन बेचने वाले, हमारे देश के साथ गद्दारी करने वाले, इंसान के लाशों के कफन बेचने वाले, ये महलों में बैठे हुए कातिल और लुटेरे, कत्ल करके लूट करके जो महले में बै-, महलों में बैठे हुए हैं, उनके लिए तू मौत का ऐलान बनेगा, तू इंसान की औलाद है, इंसान बनेगा। ठीक है, तो देखिए एक मतलब इससे क्या बताने की कोशिश की जा रही है कि इंसान को हमेशा इंसानियत के राह पर चलना चाहिए, सच और नेकी के रास्ते पर चलना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है ना आप लोग का चैप्टर नंबर 4040 कंप्लीट होता है। ठीक, तो दोनों चैप्टर से कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। अब चलिए मैं आप लोगों को इन दोनों चैप्टर के जो राइटर है sahir ludhyanvi मुसन्निफ़ के बारे में समझ लेते हैं। ठीक है, तो देखिए sahir ludhyanvi का असल नाम है अब्दुल हई और इनका तखल्लुस क्या है साहिर। मतलब इनका रियल नेम अब्दुल हई है, लेकिन इनका तखल्लुस याद रखिएगा, अपने शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते हैं वो क्या है, साहिर। और इनकी पैदाइश हुई थी 8 मार्च 1912 ईस्वी को लुधियाना में। ये sahir ludhyanvi के नाम से इसलिए मशहूर हो गए ना क्योंकि इनकी इनका तखल्लुस क्या था, साहिर, और ये लुधियाना में पैदा हुए थे, तो साहिर प्लस लुधियाना, sahir ludhyanvi के नाम से मशहूर हो गए। इसी तरह ढेर सारे ए, ए, क्या बोल सकते हैं मुसन्निफ़ का नाम है, जैसे कि अकबर इलाहाबादी इलाहाबाद में पैदा हुए थे, ज़फ़र गोरखपुरी गो, गोरखपुर में पैदा हुए थे, जोश मलियाबादी मलियाबाद में पैदा हुए थे। तो इस तरह राइटर का जो जाए पैदाइश यानी कि जगह, जिस जगह पर वो पैदा हुए उनके नाम से ही मालूम चल जाता है। उसी तरह sahir ludhyanvi, इनके नाम से ही मालूम चल जा रहा है कि ये कहाँ पैदा हुए थे। sahir ludhyanvi जो है ना वो लुधियाना में पैदा हुए थे 8 मार्च 1911 ईस्वी को, और इनका तखल्लुस था साहिर, और इसीलिए sahir ludhyanvi के नाम से मशहूर हो गए, भले इनका रियल नेम असल नाम था अब्दुल हई। ठीक है, आगे बढ़िए। इनके वालिद का नाम था चौधरी फजल मोहम्मद और वालिदा यानी कि इनके माँ का नाम था सरदार बेगम और इनके दादा का नाम था फ़तेह मोहम्मद और मामू का नाम था अब्दुल रशीद। मामू का नाम आप लोग को इसलिए याद रखना पड़ रहा है ना क्योंकि sahir ludhyanvi के जो माता पिता हैं चौधरी फजल मोहम्मद और वालिदा यानी कि माँ सरदार बेगम, इन दोनों के बीच जो बॉन्ड था, रिश्ता था, वो अच्छा नहीं था। ठीक है, मतलब हमेशा झगड़ा होते रहता था और इसीलिए इन दोनों के बीच तलाक हो गया। जैसे ही तलाक हुआ तो sahir ludhyanvi जो है ना अपने माँ के साथ रहने लगे और उनके पिता छोड़ दिए। ठीक है, तलाक हो जाने के बाद पिता चले गए। ठीक है, उसके बाद से sahir ludhyanvi अपने माँ के साथ ही रहते थे सरदार बेगम, और इसीलिए इनका माँ का जो भाई थे अब्दुल रशीद, तो वो क्या लगेंगे, sahir ludhyanvi के मामा ही ना लगेंगे, यानी कि sahir ludhyanvi के मामा का क्या नाम है, अब्दुल रशीद। तो इनके मामा ही जो है ना सरदार बेगम को अपने घर बुला कर रखे थे और sahir ludhyanvi यानी कि अपने भांजे को भी बुला कर रखे थे। मामा और भांजा ही होता है ना, तो वही, ठीक, यानी कि माँ sahir ludhyanvi खुद और इनके माँ सरदार बेगम जो है ना वो उनके मामू अब्दुल रशीद के यहाँ रहते थे। ठीक है, तो ये आप लोगों को जानना ज़रूरी है, मामू का याद रखिएगा नाम, हो सकता है ऑब्जेक्टिव में पूछ दे है। और आगे बढ़िए, sahir ludhyanvi जो है नगमा निगारी से बहुत ज़्यादा मशहूर और मकबूल हुए, नगमा निगारी से बहुत ज़्यादा मशहूर हुए थे। ठीक है, और आगे बढ़िए, मई उन्नीस सौ उनचास में तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन का कॉन्फ्रेंस के लिए ये बम्बई आए थे। उन्नीस सौ उनचास में तरक्की पसंद तरक्की पसंद मुसन्निफ़ीन कॉन्फ्रेंस में ये बम्बई आए थे और बम्बई में आकर फिल्मी दुनिया में क्या हो गए, शामिल हो गए, फिल्म में गीत गाने वगैरह लिखने का काम करने लगे। ठीक है, और जब ये बम्बई आए थे तो वही सोच लिए कि अब हम बम्बई में ही रह जाएंगे, बम्बई में अपना।
ज़मीन वगैरह, आप बोल सकते हैं फ्लैट वगैरह खरीद लिए और वहीं पर मुस्तकिल क़याम कर गए, यानी कि स्थायी निवास उनका वहीं बन गया बम्बई। ठीक है, आगे बढ़िए। उन्नीस सौ इकहत्तर में ये पद्मश्री के खिताब और उनके मजमुए आओ कोई ख्वाब बुने पर सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड से पेश किया गया। देखिए उन्नीस सौ इकहत्तर में इनको पद्मश्री का खिताब मिला था, ठीक है, और उनका एक मजमुआ था, किताब था आओ कोई ख्वाब बुने, याद रखिएगा ये sahir ludhyanvi का किताब है, का नाम है आओ कोई ख्वाब बुने। तो ये जो किताब था इस पर जो है ना, इस किताब लिखने पर इनको सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला गया, मिल, मिला इनको। किसको? sahir ludhyanvi को। ये लिखे थे किताब आओ कोई ख्वाब बुने, ये बहुत ज़्यादा मशहूर और मकबूल हुआ था और इसी किताब के लिए इनको सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला था। ठीक है, आगे बढ़िए। कुछ sahir ludhyanvi की किताबों का नाम आप लोग के बुक में दिया गया है, जैसे कि आओ कोई, आओ के कोई ख्वाब बुने, ये तो यही वाला है जिस पर इनको सोवियत लैंड नेहरू अवार्ड मिला। और उसके बाद से और भी किताबों के नाम जैसे कि दिया गया है परछाइयाँ, तलखियाँ गाता जाए, बंजारा बंजारा, आखिरी नजराने, ये सब क्या है, sahir ludhyanvi की लिखी हुई किताबें हैं। ठीक है, और देखिए sahir ludhyanvi ज़िंदगी भर कुंवारे रहे, मतलब इनकी शादी नहीं हुई, ये शादी ही नहीं की है। ठीक है, और जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर में इनके वालिदा, इनकी माँ जो है सरदार बेगम का इंतकाल हो गया उन्नीस सौ छिहत्तर में, उनकी मौत हो गई। और ठीक अपने माँ के मौत हो जाने के चार साल के बाद इनका भी इंतकाल हो गया, यानी कि पच्चीस अक्टूबर उन्नीस सौ अस्सी को sahir ludhyanvi का भी क्या हो गया, इंतकाल हो गया, इनकी मौत हो गई और इनको बम्बई में ही क्या कर दिया गया, मदफून कर दिया गया, यानी कि बम्बई में ही दफना दिया गया। ठीक है, ये हो गया sahir ludhyanvi के बारे में सारा डिटेल्स, मतलब जो इंपॉर्टेंट था वो मैं आप लोग को बता दी और पूरा चैप्टर कंप्लीट। और यहाँ पर होता है आप लोग का फाइनली ट्वेल्थ क्लास का उर्दू का कहकशां बुक कंप्लीट, यानी कि ट्वेल्थ क्लास का उर्दू ख़त्म कंप्लीट हो जाता है। ठीक है, चैप्टर वन से आप लोग दोबारा रिवाइज़ कीजिए ताकि सारा जो मैं पढ़ा चुकी हूँ वो फिर से आप लोग के माइंड में एकदम ताज़ा हो जाए, फ्रेश। ठीक है, और लंबे समय तक याद रहे, क्योंकि अभी आप लोग के एग्ज़ाम में बहुत दिन बाकी है। ठीक, अभी तो तीन चार महीना है, तो तीन चार महीना याद रखने के लिए रिवाइज़ तो मारना पड़ेगा, है ना। तो ये हो गया आप लोग का कंप्लीट। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, अभी तक लाइक नहीं किया है तो। ठीक है, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं ना, तो मेरी वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, उसको सब्सक्राइब जरूर कर ले। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। ठीक, तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।